Autism awareness पे हम जो काम कर रहे हैं, हमारा मोटिव ये है कि आसान से आसान भाषा में लोगों तक हमारा मैसेज पहुंच सके और इसको ठीक करने के लिए सिर्फ मेडिकल फील्ड जो है वो पर्याप्त नहीं है, एनफ नहीं है। इसके लिए दवा, जांच, थेरेपी, ये सारी चीज़ें हैं, एक पार्ट ये है, अहम पार्ट है, इनका काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होता है इसमें। लेकिन इसके अलावा भी parenting, सोशल awareness जो होता है, सोशल इंटरेक्शन जो होता है, सोशल कम्युनिकेशन जो होता है, परिवार में जो माहौल जिस तरह का होता है, ये सारी चीज़ें इसको अफेक्ट करती हैं। जिनमें ये डिस्टर्ब्ड हैं, parenting सही से नहीं हुआ है, सोशल awareness बच्चे का सही से नहीं हुआ है, उनमें उन बच्चों के कंपैरिजन में ज़्यादा प्रॉब्लम होती है जिनमें वो सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, फिर भी autism का कुछ कुछ सिम्टम्स उनमें आ गया है। तो हमारी कोशिश हमेशा से ये रहती है कि आसान से आसान भाषा में हर किसी को समझाएं कि पहले प्रॉब्लम एक्चुअली है क्या। आप autism का नाम सुन के परेशान जो हो जाते हैं, परेशानी की बात है भी, लेकिन जितना आप उसको ओवर थिंकिंग करते हैं, जितना स्ट्रेस ले लेते हैं इसकी वजह से, ये ना हो, इसके लिए हम एकदम आसान से आसान भाषा में सारे सवालों का जवाब देते हैं, सारे जो डाउट होते हैं आपके हम क्लियर करते हैं। ये एक बात हो गई। हमारी कोशिश ये रहती है कि जितने लोग भी हमारे व्यूअर हैं वो कमेंट करते हैं, तो ज़्यादातर इस खाली समय में हम कमेंट्स पढ़ते हैं और जो रिप्लाई करने लायक होते हैं उन पे हम रिप्लाई भी करते हैं। कुछ कुछ कमेंट्स छूट भी जाते हैं, उतना समय नहीं मिल पाता है क्लिनिक और onlinesessions, इसके अलावा वीडियो वगैरह का ये, तो इन सब में समय निकल जाता है। आज एक कमेंट पे मेरी नज़र पड़ी है, तो जो भी हैं वो अब कौन है उतना मैंने ध्यान दिया नहीं, काफ़ी लंबा चौड़ा दो तीन पेज का उन्होंने कमेंट लिखा है। उसमें सेकेंड बेबी प्लानिंग वाला जो वीडियो है हमारा, ऑटिस्टिक बच्चा हो तो सेकेंड बेबी प्लान करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए उस घर में, उस पर हमने जो वीडियो बनाया था उस पर उन्होंने कमेंट किया है कि आप मतलब वो मोटा मोटी हम बता देते हैं, उतना समय भी हमारे पास नहीं है, उतना आपको भी पेशेंस नहीं होगा। मोटा मोटी उन्होंने ये लिखा है कि मतलब कि आपने ये कैसे कहा कि ये होता है, एक ऑटिस्टिक बच्चा जिस घर में होता है वो पेरेंट्स ही समझते हैं कि क्या सिचुएशन उनकी रहती है। एक बच्चे को हैंडल नहीं कर पाएंगे, दूसरे बच्चे के क्या ये है कि क्या गारंटी है कि वो बच्चा उसको कोऑपरेट करेगा कि नहीं। और autism वाले बच्चों में सपोर्ट थोड़ी सी मिल सकती है, वो उसको ठीक नहीं कर सकता है, मतलब जो सेकेंड बेबी होगा उसको ठीक नहीं कर सकता। उसके बाद इन्होंने और ये लिखा है कि बाद में उसके मतलब कि अपनी एक लाइफ होगी, पर्सनल लाइफ, उसमें अगर शादी विवाह हो, पत्नी सपोर्ट करे ना करे, भाई सपोर्ट करे ना करे, या बहन सपोर्ट करे ना करे। और इसके बाद उन्होंने ये भी लिखा है कि आ, हम किसी autism मदर को जानते हैं, कोई लेडी का वो यूट्यूब का ये है, वो जो मैंने देखा उसमें, तो कि एक ये को हम जानते हैं जो कि उनका बच्चा ऑटिस्टिक है और वो बहुत परेशान रहते हैं, जिस तरह की प्रॉब्लम उनके साथ बहुत तरह की प्रॉब्लम्स हैं। इसके अलावा इन्होंने ये भी लिखा है कि सेकेंड बेबी प्लान क्यों करना, किसी रिलेटिव्स में कोई अगर फाइनेंशियली वीक कंडीशन में है तो उसके बच्चे को अपने यहाँ रख लें, मतलब सोशलाइजेशन के लिए, मतलब सोशल इंटरेक्शन के लिए, तो उसके मतलब कि गरीब का बच्चा अपने यहाँ रख लेंगे, बच्चे आपके बच्चे का टारगेट भी पूरा हो जाएगा, मतलब उसके साथ बच्चा कोई रहना चाहिए और दुआ भी मिलेगी, दुआ से ठीक हो सकता है autism वाला बच्चा। इसके अलावा उन्होंने ये लिखा है कि autism को आप इतना आसान कैसे बोल सकते हैं, मतलब इस इतने हल्के में कैसे ले सकते हैं, इसको सीरियसली लेना चाहिए। आपको autism पे ज़्यादा नॉलेज नहीं है, इसका मतलब। Thank you, इतना इनका कमेंट है, मतलब ओवरऑल मैंने बताया है तो वो दो तीन पेज का लगता है, आप लोग जाके देख सकते हैं कमेंट में। अब आप जो भी हैं आपको हम अपना रिप्लाई कर। सबसे पहले आपने बोला कि मेन बात पे आते हैं कि आपने बोला कि autism पे हमको ज़्यादा डीप नॉलेज नहीं है। चलिए इसी पे हम बात करते हैं। कम से कम किसी ने इतना समय लगाया, वीडियो को देखा, एनालाइज किया और एनालाइज करके तब उस पर उतना अच्छा कमेंट लिखा, ये अप्रिशिएबल पार्ट है, ये काफ़ी अप्रिशिएबल वर्क भी है कि आपको इच्छा है जानने की autism के बारे में, या फिर हो सकता है कि आप किसी चैनल वाले हों, इस फील्ड में आप काम कर रहे हों, कोई भी हो सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, हमको पता भी नहीं करना है, हैं कौन आप। अच्छी बात आपने कमेंट किया, अच्छी बात। सबसे पहले आपने ये करा कि autism को आप इतने हल्के में कैसे ले सकते हैं। बहुत सारे ऑटिस्ट, सारे ऑटिस्टिक बच्चे वर्चुअल और माइल्ड ऑटिस्टिक नहीं होते हैं, मॉडरेट और सीवियर भी होते हैं। कुछ कुछ बच्चे 24 आवर्स केयर टेकर चाहते हैं, मतलब केयर गिवर चाहते हैं कि उनका मतलब कि केयर किया जाए ट्वेंटी फोर आवर्स। उसके बाद आपने ये भी बोला कि पड़ोसी या रिलेटिव के बच्चे रखेंगे तो दुआ से बच्चे ठीक हो। अगर साइंटिफिक अप्रोच पे आप बात कर रही हैं, जैसा कि आपने बोला कि autism का हमको ज़्यादा ये नहीं है, तो क्या है ना कि ये autism इतना, आप मैंने कितने सारे वीडियो में बोला है कि ये इतना वैग टर्म है, इतना बड़ा टर्म है कि जितना इसके बारे में जानते जाएंगे उतना ही कम लगेगा। तो ये पूरा तो कोई नहीं जान सकता है। हमने जो अपने एक्सपीरियंस से जितना ये किया है वो क्लैरिटी के साथ हम बातें रखते हैं। आपने जब साइंटिफिक अप्रोच की बात करी कि आप इस पे ज़्यादा नहीं नॉलेज है आपको, तो इस पे बात करते हैं। अब साइंटिफिक अप्रोच की जब आप बात करेंगे तो वो जो दुआ वाली बात आपने बोली कि किसी गरीब का हेल्प कर देंगे, अपने यहाँ ले आके रखेंगे तो उसकी दुआ से हो सकता है कि ठीक हो जाए। तो दो चीज़ें ये क्या है ना कि ये मतलब विरोधाभास हो रहा है, कॉन्ट्राडिक्टरी चीज़ें हो रही हैं। साइंटिफिक अप्रोच अलग चीज़ है, एविडेंस बेस्ड अप्रोच अलग चीज़ है मतलब, और ये आपका दुआ दवा ये अलग चीज़ है, ये कॉन्ट्राडिक्टरी बात है। तो पहले आप डिसाइड कर लीजिए कि जाना किधर है, साइंटिफिक अप्रोच की तरफ या दवा दुआ की तरफ। दुआ की तरफ। तो अगर दुआ से ठीक हो जाता है तो आप दुआ कीजिए, दवा से ठीक हो जाता है आप दवा कीजिए। और अगर एविडेंस बेस्ड अप्रोच से ठीक होता है तो उसमें बिलीव कीजिए। एविडेंस बेस्ड अप्रोच पे हमने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, आप उसको भी जाके देखिए। हम चाहते तो इस आपके कमेंट को स्किप कर सकते थे, हम उसको नहीं इस पर रिप्लाई कर सकते थे, इग्नोर कर देते, क्या हो जाता। लेकिन इस पे जवाब देना ज़रूरी है, लोगों को पता चलना चाहिए। आपने ये भी कहा है कि सारे ऑटिस्टिक बच्चे माइल्ड ऑटिस्टिक नहीं होते या फिर वर्चुअल नहीं होते। ये बात बिल्कुल सही है कि सारे ऑटिस्टिक बच्चे वर्चुअल और माइल्ड नहीं होते। तो जो मॉडरेट और सीवियर होते हैं, अब चूंकि आपने किसी दूसरे मदर का उदाहरण दिया, इसका मतलब आप ऑटिस्टिक पेरेंट तो नहीं हैं, तो जाहिर सी बात है कि आप इसी फील्ड से कहीं से जुड़े हुए हैं, किसी ना किसी तरह से जुड़े हुए हैं आप। आपको वीडियो से, मेरे वीडियो से अगर कोई प्रॉब्लम लग रही है या फिर लग रहा है कि इतना आसानी से हम लोग हवा बना के रखे हुए हैं इसके बारे में, इन्होंने इतनी आसानी से इसको लोगों का डर मन से ख़त्म कर दिया, लोग अब बातें पॉजिटिवली ले रहे हैं, तो अगर इस बात से कोई प्रॉब्लम है तो इस पे भी बात करते हैं कि हाँ, मॉडरेट और सीवियर ऑटिस्टिक बच्चे भी होते हैं।
लेकिन शॉर्ट टर्म गोल उनमें भी यही होता है कि प्रॉपर सोशलाइजेशन हुआ हो, वो उनमें सीटिंग टॉलरेंस आए, वो कंसंट्रेटेड हों। बाकी बिहेवियरल इश्यूज बहुत सारे आते हैं, साइकोलॉजिकल लेवल पे बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, बिहेवियर में बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, टेम्पर टेंट्रम्स, टेंट्रम्स ही बहुत सारे होते हैं, ये सारी प्रॉब्लम्स हैं। स्पीच डिले ही सिर्फ autism नहीं होता है, हम इसे बोलते हैं, अरे हमेशा बोलते हैं। तो इन सब चीज़ों को स्टेप बाय स्टेप क्योर किया जाता है। पहले रिहेबिलिटेशन में हमेशा शॉर्ट टर्म गोल और लॉन्ग टर्म गोल, ये दो चीज़ें लेके चलनी होती है। ये शॉर्ट ड्यूरेशन का काम नहीं होता। तो शॉर्ट टर्म गोल में सेट किया जाता है कि प्रॉब्लम अभी क्या है जिनको तत्काल ठीक करना ज़रूरी है और वो कुछ ही दिनों में हैंडल किए जा सकते हैं, सॉर्ट आउट किए जा सकते हैं, पहले उस पर ही काम करना होता है। बेसिकली यही चीज़ें करनी होती है जितना मैंने अपने वीडियो में बताया है। अब autism को इतने हल्के में लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, और इसके बाद भी आपने बोला कि इसका कारण का कुछ आपने जिक्र किया था उसमें, तो देखिए कारण बहुत सारे होते हैं, एग्जैक्ट कॉज इसका कुछ भी नहीं होता। एग्जैक्ट कॉज जिस चीज़ का नहीं होता है ना, उसका एग्जैक्ट मैनेजमेंट नहीं होता। तो किस बेस पे इसमें इतनी सारी दवाएं लिखी जाती हैं, दस दस पंद्रह पंद्रह। मेरे पास बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं कि बड़े बड़े न्यूरोपेडियाट्रिशियन से दिखा दिखा के दस दस बारह बारह दवाएं उसमें लिखी गई हैं, जिनका भी जिनका उसमें कुछ भी रोल नहीं है, कुछ भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी लिखी गई हैं सिर्फ पैसा बनाने के पर्पस से। और हो सकता है कि आप भी उसी उसी कम्युनिटी का हिस्सा हो, तो उसमें से कुछ आपको भी बेनिफिट होता हो। ये हम ये नहीं कर सकते, आपको कुछ हम ब्लेम नहीं कर रहे हैं, लेकिन हो सकता है कि आप इस तरह के ये हो तो इसलिए आपने ऐसा कहा कि आप इसको इतनी आसानी से मत लीजिए, तो इस वजह से भी आपको बुरा लग सकता है। अगर रही बात कि आपको टेक्निकल बातें करनी है, इससे रिलेटेड कुछ बातें करनी है, तो मेरा नंबर दिया रहता है ना हर वीडियो में, आप फ़ोन करें, फ़ोन पे डिस्कस करें, जितना डीप नॉलेज आपको चाहिए है उतना डीप नॉलेज हम आपको autism पे देते हैं। इसके अलावा आपको क्या है कि हमारा एड्रेस दिया रहता है ये में, आप यहाँ आएँ, यहाँ आके मिलें, यहाँ जो भी बच्चे आते हैं उनके पेरेंट्स आते हैं उनसे आके आप मिलें कि चल क्या रहा, असल में धांधली चल रही है, यहाँ डकैती चल रही है फील्ड में, इसके नाम पर डकैती चल रही है। उसमें पॉजिटिव awareness का काम अगर किया जा रहा है तो आपसे अगर नहीं देखा जा रहा है तो आप क्या करें कि अपने काम में से मतलब रखें, जेन्युइन सवाल पूछें, उसका जवाब आपको दिया जाएगा।
नहीं इसमें सहयोग कर सकते हैं तो आप स्थिर रहें, चुप रहें, कोई ज़रूरत नहीं है बोलने की। सहयोग करना है तो पॉजिटिव awareness लोगों में फैलाएं। किस बात का वो ओमेगा थ्री वाला सिरप दिया जाता है डेढ़ डेढ़ दो दो हज़ार पंद्रह पंद्रह सोलह सोलह सौ रुपये का, सेवेंटी टू एट्टी परसेंट तक उसमें डॉक्टर का प्रॉफिट होता है। वो जो दवा लिखेगा उसी के यहाँ मिलेगी। सेवेंटी टू एट्टी परसेंट। इतने सारे पेशेंट लोग जुड़े हुए और सब लोग देखें और समझें क्या चलता क्या है। सेवेंटी टू एट्टी परसेंट allopathic दवाओं में ये होता है। वो किसका फ़ायदा हो रहा है? डॉक्टर लिखेगा उसी के यहाँ मिलेगा, तो इतना उसको मिल रहा है ना। अब उसी चीज़ को अगर हम नेचुरली लेके जा रहे हैं और हम सिर्फ कह रहे हैं कि फ्लैक्स सीड आप लीजिए और कढ़ाई में उसको रोस्ट कीजिए और उसका पाउडर बना के और गुड़ के साथ लड्डू बना सकते हैं, या फिर डेली खाने में आप यूज कीजिए। ओमेगा थ्री फैटी एसिड का रिच सोर्स, नेचुरल सोर्स, सबसे शुद्ध प्योर सोर्स है वो। तो इससे क्या प्रॉब्लम क्या होनी है? विटामिन डी की बात करते हैं आप लोग कि बच्चे का विटामिन डी टेस्ट कराया गया तो वो उसकी डेफिशिएंसी थी। ऑफ कोर्स डेफिशिएंसी होगी, क्योंकि बच्चे जो घर में बंद रहेंगे हमेशा, उनमें बाहर वातावरण में वो निकलेंगे नहीं, दौड़ेंगे कूदेंगे नहीं, उन पे धूप नहीं लगेगा, वो इन्वायरमेंट फ्रेंडली नहीं होंगे, तो उनको प्रॉब्लम तो होनी है ना, मेटाबॉलिक प्रॉब्लम होनी है, उसके बाद से बोन ज्वाइंट की प्रॉब्लम होनी है, मिनरल साल्ट्स की प्रॉब्लम होनी है, होनी है, स्वाभाविक सी बात है। तो उसके लिए नेचुरल सोर्सेस बताएं ना कि जिससे वो ठीक हो सके, कि मनी मेकिंग के लिए गलत काम करेंगे, उनको गलत डायरेक्शन में लेके जाएंगे। टेस्ट कराना प्रॉब्लम नहीं है। अगर विटामिन डी थ्री की कमी आई, विटामिन डी की कमी आई, तो आप बताइए ना कि कैसे कैसे नेचुरल जो सोर्सेस हैं उनसे वो पूरा किया जा सकता है, नेचुरल जो सप्लीमेंट्स होते हैं उनसे कैसे पूरा किया जा सकता है, कैसे बचा जा सकता है। रिहेबिलिटेशन की बात हो रही है और आपको प्रिवेंटिव और प्रिकॉशनरी अप्रोच नहीं पता है और आप लोग ज्ञान देने चले जाते हैं। रिहेबिलिटेशन में थेराप्यूटिक अप्रोच सही है, थेरेपी करना सही है, लेकिन उसके साथ साथ प्रिवेंटिव और प्रिकॉशनरी अप्रोच भी चाहिए होता है, जो कि बचाया भी जा सके, बचाया भी जा सके जो उसकी तरफ लगातार बढ़ रहा है प्रॉब्लम की तरफ। तो एक तो उस प्रॉब्लम की तरफ बढ़ने भी नहीं देना है और उसके साथ साथ उसका मैनेजमेंट भी करना है। तो इसमें पेरेंट्स के awareness की ज़रूरत है। प्रॉब्लम चाहे कितनी भी सीवियर हो, लेकिन पेरेंट्स के awareness की ज़रूरत है।
आपके जो लैब टेस्ट होता है ना, लैब टेस्ट जिन जो बेसिन टेस्ट होते हैं लैब में, बेसिन टेस्ट, बेसिन टेस्ट मतलब क्या होता है कि ब्लड लेके बेसिन में डाल देना। हम सैकड़ों ऐसे लैब को जानते हैं जहाँ की बेसिन टेस्ट होता है। ब्लड लिया और देखा कि ये अच्छा इसमें हीमोग्लोबिन इतना है, ये ये इतना इतना इतना, रिपोर्ट में लिख देता है। इसलिए लिख देता है कि उस डॉक्टर के यहाँ से आया उसके हिसाब से रिपोर्ट जाना चाहिए, और ब्लड लेके बेसिन में फेंक दिया। बहुत सारे लोगों को हम जानते हैं, मेरे जानने में बहुत सारे लोग लैब टेक्नीशियन हैं। तो बड़े बड़े फ्रेंचाइजी लैब का तो है कि उनका अपना एक रेपुटेशन है, वो वो प्रॉपर उस तरह के वेल एक्सपीरियंस्ड और और वेल ट्रेंड अपने यहाँ टेक्नीशियंस रखते हैं। तो इसलिए हम कहते हैं कि बड़े बड़े जो ये हैं फ्रेंचाइजी वाले लैब्स हैं उनमें जाके टेस्ट कराइए, उनका जो लैब टेस्ट होता है वो एक्यूरेसी उनमें ज़्यादा होती है, बेसिन टेस्ट वाले लैब्स में नहीं। वो जानबूझ के क्या क्या डेफिशिएंसी देना है, बच्चे का केस है तो क्या क्या डेफिशिएंसी देना है वो देते हैं। डॉक्टर उसी के हिसाब से दवाई लिखता है, दूसरी जगह जांच करा के देखिएगा तो नहीं मिलेगा, और मिल आएगा भी रिपोर्ट तो वो मेजर डिफरेंस के साथ में आएगा। हम इन सब बातों पे नहीं जाना चाहते हैं। इस फील्ड में छः सात साल से जो हम प्रैक्टिस में हैं, हज़ारों हज़ार लोगों से मिले हुए हैं, तो हमको रियलिटी इस बारे में पता है कि होता क्या है। तो बातों को ढकने से कोई फ़ायदा नहीं है, पॉजिटिव इस पे काम करने से कुछ ये हो सकता है। और आपने किसी और का जो एग्जाम्पल दिया, उस तरह हम भी हज़ारों लोग को जानते हैं कि जिनके बच्चे को प्रॉब्लम है और वो कई साल से परेशान हैं और बच्चे में जो रिजल्ट मिलनी चाहिए उतनी रिजल्ट मिल नहीं रही, तो वो मॉडरेट और सीवियर autism के केसेस हैं। मैंने इस पे बहुत बार बोला है कि सीवियर autism का केस तो मैंने कुछ देखा होगा, और उनमें देखा है कि बहुत सारी चीज़ें जो होती हैं वो एक तरह से इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी उनमें होती है, तो वो जल्दी चीज़ों को सीख नहीं पाते हैं। इसलिए हम कहते हैं कि वैसे बच्चों को स्पेशल स्कूल वगैरह में डाला जाए तो चलता है। बाकी माइल्ड मॉडरेट बच्चे हज़ारों देखे हैं और उनमें काफ़ी पॉजिटिव इम्प्रूवमेंट होता है और बच्चे ठीक हैं, नॉर्मल स्कूल में जा रहे हैं, एडीएल उनका इंडिपेंडेंट है, कुछ कुछ प्रॉब्लम्स उनमें हैं। एक बच्चा है, उसका उदाहरण बार बार हम देते हैं, उसको इकोलेलिया की प्रॉब्लम है, वो भी कब, जब वो इरिटेट होगा तब बातों को रिपीट करेगा, ऐसे नहीं करेगा। उसको प्रॉब्लम ये थी कि वो आई कांटेक्ट प्रॉपर नहीं करता, सिर गड़ा के रखता था।
उसको काउंटिंग सिखाओ तो वन बोलो तो टू बोलता था, टू बोलो तो थ्री बोलता था, थ्री बोलो तो फोर बोलता था, ऐसे मतलब एक स्टेप आगे जाता था। चढ़ने में उसको बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी, बैलेंसिंग कोऑर्डिनेशन की प्रॉब्लम थी, उसको स्टीमिंग काफ़ी हद तक था। ये सारी चीज़ें एक से सवा साल में पूरी तरह से ठीक हुई। अभी वो नॉर्मल स्कूल में जा रहा है, पढ़ रहा है। बहुत सारे लोग आते हैं, कुछ महीने रहते हैं, उसके बाद बच्चे में काफ़ी पॉजिटिव चेंजेज आते हैं, उसके बाद वो हमसे संपर्क नहीं रखते हैं। तो सारे लोगों का रिकॉर्ड हमारे पास नहीं होता। हाँ, मतलब रिकॉर्ड होता है, लेकिन वो कहाँ गए नहीं गए, ओपिनियन बहुत सारे लोग अपना शेयर करना चाहते हैं, ठीक होने के बाद भी वो मिलते रहना चाहते हैं, मिलते रहते हैं। कुछ लोग नहीं रहना चाहते हैं क्योंकि उनको लगता है कि नहीं, उनके बारे में मतलब कि उनके बच्चे के बारे में किसी को पता ना चले समाज को कि इसके बच्चे को प्रॉब्लम थी, नहीं तो शादी नहीं होगी, तो रिश्ते में ये होएगा। तो अभी भी दकियानूसी सोच वाले लोग हमारे समाज में मौजूद हैं, तो उनका कुछ नहीं किया जा सकता। अब रही बात की एक बात का जवाब हम आपको देंगे लास्ट में, इस बात को सब लोग ध्यान से सुनिएगा। अभी लोग उस लायक मेंटली प्रिपेयर्ड हो गए हैं कि वो टेक्निकल बातों को ज़्यादा ध्यान से सुने या देखें, अगर उसको आसान लैंग्वेज में, आसान भाषा में नहीं समझाया जाए तो। ओडीडी पे हमने एक वीडियो बनाया है, ओपोजिशनल डेफिएंट डिसऑर्डर। वो हमने एक्सपीरियंस किया अपने प्रैक्टिकल लाइफ में, तब हमने देखा कि अच्छा ऐसी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं। तो adhd वाले बच्चे में वैसा देखने को मिल रहा है ओडीडी। तो हमने देखा कि कुछ तो ये डिफरेंट है कि पेरेंट्स कुछ भी कह रहे हैं, बच्चा तुरंत ओपोज कर रहा है बात को, हॉस्टाइल नेचर का, डेफिएंट नेचर का बच्चा हो रहा है, बात नहीं मानता है, वो वो बड़ों का बात का फॉलो नहीं करता है, तुरंत के तुरंत जवाब दे देता है, कुछ गलतियां करता है और उसका दोस्त दूसरे के सिर पे मढ़ देता है। कोई दोस्त उसका कुछ ये कर दिया तो उसको क्या होगा कि मतलब कि रेबेलियस उसका नेचर हो जाएगा, उससे जब तक वो, जब मतलब उससे जब तक मारपीट नहीं लगे, रिवेंज बोलते ना, तो उस तरह का उसका नेचर हो, जब तक उसको पीट नहीं लेगा, बदला नहीं ले लेगा, तब तक शांत नहीं होगा। ये होता है ओडीडी, ओपोजिशनल डेफिएंट डिसऑर्डर। इस पे हमने एक वीडियो बनाया। लोग autism से ऊपर उठे ही नहीं हैं, autism से ऊपर नहीं गए हैं। वो autism वाले टॉपिक वाले वीडियो को कुछ भी हो उसमें autism आप लिखें और उसमें आप कुछ भी बोल दें, लोग उस वीडियो को देख जाते हैं। ओडीडी पे उतना व्यू नहीं आया, क्यों? क्योंकि उसमें टेक्निकल बातें थी और वो ज़्यादातर लोगों में नहीं प्रॉब्लम होती है। और उसमें डेफिएंट जैसे हमने यूज किया टर्म, हॉस्टाइल हमने यूज किया टर्म, इसी तरह के बहुत सारे टर्म्स हैं जो कि यूज किया तो उसमें टेक्निकल टर्म्स हो गए वो, तो लोगों को बात समझ में आई ही नहीं कि कह क्या रहे हैं। तो जब बात समझ में नहीं आई तो इसलिए उस वीडियो का व्यू नहीं गया। और व्यू नहीं गया मतलब कहने का ये है कि हमको कितना नॉलेज है वो हमको पता है और हम डेली कुछ ना कुछ सीखते हैं। जिस दिन अगर लग गया कि हमको सब कुछ आता है तो आपसे, अगर आपको ऐसा लग गया तो आपसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं है, हमको लग गया तो हमसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं है। जिस दिन आपने लग गया कि आप सबसे ज़्यादा जानते हैं, सबसे ज़्यादा ज्ञानी हैं, उस दिन से आपका पतन शुरू हो गया। तो हम तो अभी सीख ही रहे हैं, इसमें तो अभी नया नया हमने शुरू किया है। जो लोग 20-20, 25-25 साल से प्रैक्टिस कर रहे हैं वो कौन सी प्रैक्टिस कर रहे हैं कि वो जांच पे और दवाओं पे ज़्यादा फोकस करते हैं, सही अप्रोच क्या है उस वो बताने में विश्वास नहीं रखते हैं, क्योंकि उनको autism का बच्चा आते ही 20-25 हज़ार का ये दिख रहा है कि प्रॉफिट है यहाँ पे। तो जो लोग उस तरह के काम कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं और उसी में से इससे जुड़े हुए सारे लोगों को कमीशन जाता है, तो वो सही कर रहे हैं। और हम यही बिचौलिए लोगों का काम ख़त्म कर दे रहे हैं। डायरेक्ट पेशेंट हमारे साथ जुड़े, उसको सही लगे तो ये करे, नहीं सही लगे कहीं और जाए। लेकिन क्या है कि उपाय यही है, parenting, सोशल इंटरेक्शन इंप्रूव करना। प्रॉब्लम क्या है autism की प्रॉब्लम हो क्यों रही है ज़्यादातर? मैंने बार बार चर्चा की है कोविड वाले सिचुएशन के बाद, कोविड वाले पीरियड के बाद इस तरह की प्रॉब्लम्स आनी शुरू हुई है लोगों में, बच्चों में संख्या बढ़ी है। तो मेजॉरिटी जो केस का आएगा मेरे पास, हम उस पर ही बात करेंगे। इसके लिए पूरी दुनिया में बहुत बड़े बड़े मेंटल रिहैब सेंटर और न्यूरोलॉजिकल रिहैब सेंटर हैं, तो वहाँ पे आप जाएं और अपने ज्ञान का बखान वहाँ पे करें और देखें कि उन लोग क्या बना रहे हैं बच्चों को। तो इसीलिए क्या है कि टेक्निकल बातें, पहले हमने टेक्निकल वीडियो बहुत सारे बनाए, लेकिन देखा कि लोगों तक पहुंच नहीं पा रहे हैं। ये हार्ड टर्म्स हैं, ये टफ टर्म्स हैं, इंग्लिश समझने वाले लोग समझ सकते हैं, जो उस लेवल के पढ़े लिखे लोग हैं वो समझ सकते हैं। जो लोग गांव से ताल्लुक़ रखते हैं, हिंदी भाषी हैं और ज़्यादा उनकी पढ़ाई एलेवन ट्वेल्थ मैट्रिक इंटर, ज़्यादातर हाउस वाइफ्स जो हैं, तो वो लोग ज़्यादातर पढ़ी लिखी नहीं हैं। उनको अगर बच्चे के बारे में चल पता चले कि कुछ प्रॉब्लम है लेकिन समझ नहीं आ रहा क्या है नहीं है, तो उनको समझने के लिए आसान भाषा में ही समझाना होगा ना, इसलिए हम आसान भाषा का यूज करते हैं।
अब रही बात कि इसको हम ये नहीं कहेंगे, घमंड नहीं कहेंगे या फिर उस ये से नहीं लें कोई भी, जिनको अगर हमसे डिस्कशन करना है autism के टॉपिक पे, उसके लिए क्या करें कि हमसे आप डायरेक्टली कांटेक्ट करें। आपको एक टाइम दिया जाएगा, एक घंटे दो घंटे जितने दिन का आप चाहेंगे, जितने देर का आप चाहेंगे उतना टाइम दिया जाएगा। और दूर दराज वाले हैं तो हमसे आके नहीं मिल सकते हैं, तो हम लोग क्या करेंगे ना कि ऐसे ही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में हम लोग उस पर डिस्कस कर लेते हैं। और ऐसा करते हैं कि जूम मीटिंग कर देते हैं, जितने सारे लोग जुड़ना चाहें सारे लोगों को जोड़ देते हैं, और आप अपना सवाल पूछें और हम उस पर जवाब आपको दें, तो आपको समझ में आएगा कि क्या नॉलेज है नहीं है। जो भी थोड़ा बहुत हमारे पास है, अगर लोगों को इससे फ़ायदा हो रहा है, पॉजिटिव awareness लोगों में आ रही है, तो बस इतना ही चाहिए। भगवान की कृपा है कि दस पंद्रह हज़ार लोग हम पे भरोसा करते हैं और जब से हमारा वीडियो देखना शुरू किए हैं तब से उनमें पॉजिटिव चेंजेज उनके बच्चे में आने शुरू हुए हैं। इसके लेके देश भर से लोग हमारे पास आते हैं, चार से पाँच दिन दस दिन के लिए आते हैं। और लोगों की तरह साल साल दो दो साल पाँच पाँच साल हम नहीं बुलाते हैं और ज़मीन और प्रॉपर्टी लिखने का नहीं बोलते हैं कि आप लिख दीजिए आपके बच्चे को हम ठीक करते हैं। हम जो भी हैं ट्रांसपेरेंसी के साथ करते हैं। तो इसीलिए अब क्या है कि सब कुछ परफेक्ट नहीं हो सकता है लाइफ में। ये बात लास्ट में हम कहना चाहेंगे कि सब कुछ परफेक्ट किसी की लाइफ में नहीं हो सकता है। अगर सब कुछ सही आपकी ज़िंदगी में चल रहा है तो समझ लीजिए कुछ तो गड़बड़ होने वाला है या फिर हो रहा है। सब कुछ सही नहीं हो सकता। सब कुछ सही तब होता है जब या तो आप इस दुनिया से परे उठ गए, आप देवता की श्रेणी में आ गए, भगवान की श्रेणी में आ गए, उस लाइफ में सब कुछ सही है। या तो जिस दिन आप मर जाते हैं सब लोग आपके बारे में शुभ शुभ उसी दिन बोलते हैं कि बहुत अच्छा। भले ही आप चोर डकैत हों, लुटेरे हों, पॉकेट मार हों, बहुत सारे लोगों को के साथ आपने धोखाधड़ी की है, लेकिन कहा जाता है कि मरे हुए आदमी के बारे में गलत नहीं बोला जाता। तो उस दिन भी सबसे परफेक्ट होता है। तो हम जिंदा इंसान हैं, पॉजिटिव awareness पे काम कर रहे हैं, लोगों को जगा रहे हैं जो सोए हुए हैं और कंफर्मेशन बायस्ड हो के डिप्रेशन में, स्ट्रेस में हैं, उन लोगों को जगा रहे हैं, पॉजिटिव awareness पे काम कर रहे हैं। और आप भी जिन्होंने कमेंट किया है, आप भी वीडियो को देखें तो क्या है कि पॉजिटिव awareness पे काम करें। सवाल आपने अच्छा किया है, हमने जो जवाब देना चाहिए सारे लोगों को ध्यान में रखते हुए कि इससे और लोगों को भी फ़ायदा हो, उनको समझ में आए कि चीज़ें क्या हैं, सकारात्मक जागरूकता के लिए हमने जवाब दिया।
उम्मीद करते हैं कि सारे लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा और जिनको भी किसी तरह का सवाल हो, इस तरह के खासकर सवाल हों, तो आप अपना सवाल हमारे कमेंट बॉक्स में भेज सकते हैं। हम देखेंगे जो सवाल जवाब के लायक होंगे उस पर हम वीडियो बना के जवाब देंगे। अब अंत में ये कहना चाहेंगे कि autism is curable, beware, be positive. धन्यवाद।